झारखंड राज्य के सरायकेला खरसावां जिले के प्रखंड साधन सेवी श्री क्षितीश कुमार महतो जी, जो प्रखंड संसाधन केंद्र सरायकेला में पदस्थापित हैं, तथा श्री वरुण चंद्र महतो जी, जो उत्क्रमित मध्य विद्यालय रांगामाटिया संकुल में कार्यरत है, उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किए कि वर्तमान परिस्थिति में सभी प्रखंड संसाधन केंद्र तथा संकुल संसाधन केंद्र के साथ साथ सभी विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों के द्वारा अपने अपने सहकर्मी, अभिभावक तथा बच्चों के साथ जूम मीटिंग के माध्यम से DigiSATH ऑनलाइन स्टडी की गतिविधियों का अनुश्रवण करना है। इसके लिए एक वीडियो बनाऊँ, जिससे इस तरह के मीटिंग ऑर्गेनाइज करने में हमें असुविधा ना हो। तो दोस्तों, श्री क्षितीश कुमार महतो जी तथा श्री वरुण चंद्र महतो जी को बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि उन्होंने हमें तथा हम सब के बारे में सोचे और इस तरह के वीडियो बनाने के लिए भी हमें प्रेरित किए। तो चलिए आज मैं webinar मीटिंग कैसे ऑर्गेनाइज किया जाता है, इस संबंध में एक ट्यूटोरियल वीडियो के द्वारा आसान स्टेप से बताता हूँ, जिससे आप स्वयं इस प्रकार की मीटिंग का ऑर्गेनाइजेशन आसानी से कर पाएँगे। मैं आपके लिए जानकारी से परिपूर्ण वीडियो लेकर आता हूँ। बदले में आप वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आप बाद में भूल जाएँगे या जानबूझकर लाइक नहीं करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दें और सच्चे मन से दूसरों को हेल्प करने के लिए वीडियो को शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आपको स्पष्ट करना चाहूँगा webinar है क्या और इससे क्या होता है। मैं आपको बता दूँ, webinar दो शब्द वेब और सेमिनार से जुड़ा हुआ शब्द है। अर्थात webinar का अर्थ है और ऑनलाइन सेमिनार। webinar से ऑनलाइन सेमिनार का आयोजन किया जाता है और सेमिनार का अर्थ है अपने सहकर्मियों के साथ, दोस्तों के साथ, दल के अन्य सदस्यों के साथ मिलना और कार्यक्रम के बारे में जानकारी देना या फीडबैक लेना। हो सकता है आप में से बहुत कोई webinar मीटिंग में शामिल हुए होंगे, लेकिन अब यह काम आपको भी करना है। और अगर आप किसी नेटवर्क लीडर हैं तो आपके साथ काम करने वालों के साथ, या अगर आप किसी राजनीतिक दल के नेता हैं तो अपने दल के अन्य सदस्यों के मोटिवेट करने के लिए, या अगर आप किसी कार्यालय के पदाधिकारी हैं और आप अपने अधीनस्थ कर्मचारियों को अनुश्रवण करना चाहते हैं, या आप किसी विद्यालय के शिक्षक या शिक्षिका हैं और आप अपने विद्यालय में अध्ययनरत छात्र छात्राओं तथा उनके अभिभावकों के साथ सेमिनार करना चाहते हैं और बच्चों के पठन पाठन के गतिविधि तथा प्रगति पर अनुश्रवण करना चाहते हैं तो आप जूम webinar meeting कर सकते हैं। इसके लिए आप इस वीडियो को ध्यान से देखें, समझें और इस वीडियो के बताए गए स्टेप को फॉलो करते हुए webinar सेमिनार आयोजन करने का तरीका समझें और जूम webinar meeting ऑर्गेनाइज कर इसका लाभ उठाएं। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर। हम लोग आ गए हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और मोबाइल के स्क्रीन में देख लीजिए यहाँ लिखा हुआ है Play Store. इस Play Store में टच कर देंगे। टच करते ही एक पेज खुलेगा जिसमें देख लीजिए एकदम ऊपर में लिखा हुआ है सर्च फॉर ऐप। तो इस ऐप में हम लोग लिखेंगे Zoom, Z double O M, Zoom. और देख लीजिए ये जहाँ लिखा हुआ है इंस्टॉल, ये इंस्टॉल में हम लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही अब ये लिख रहा है देखिए वेटिंग फॉर डाउनलोडिंग, थोड़ा सा टाइम लग सकता है इसके लिए। चलिए हम लोग वेट कर लेते हैं थोड़ा देर के लिए। देख लीजिए ये जूम ऐप जो है ना, ये जूम ऐप क्लाउड मीटिंग के नाम से है, ये इंस्टॉल हो चुका है। और अभी हम लोग क्या करेंगे, जहां ओपन है लिखा हुआ, इस ओपन बटन को टच कर देंगे। टच करते ही देख लीजिए आ गया है start a Zoom meeting, start और join a video meeting on the go. और नीचे लिखा हुआ देख लीजिए ब्लू बटन के आगे ज्वाइन ए मीटिंग। इसका मतलब है अगर आप मीटिंग में ज्वाइन करेंगे तो इस जगह टच करके डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी हम लोग जो सीखेंगे कि जूम मीटिंग ऑर्गेनाइज कैसे करेंगे, इसके लिए सबसे पहले आपको ये साइन अप करना होगा। देख लीजिए ये साइन अप में हम लोग टच कर देंगे। टच करते ही देख लीजिए आ गया है, क्या आया देख लीजिए आपका for verification please confirm your date of birth. ये यहाँ आप डेट ऑफ बर्थ यहाँ डाल दीजिए। डेट ऑफ बर्थ डालते ही देख लीजिए, आप पहले डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। चलिए ये लिखा हुआ है, ये आज है, लेकिन आपका डेट ऑफ बर्थ जहाँ है उसको करेंगे तो यहाँ जाएंगे अप्रैल सत्रह और ये इधर प्ला, प्ला ये देख लीजिए ये माइनस में टच टच करना होगा और चले जाएंगे हम लोग यहाँ अगर लेट होगा तो डायरेक्ट हम लोग इसको डिलीट करते हुए यहाँ लिख भी सकते हैं ये 1983, और जहाँ सेट है उस सेट में दबा देते हैं। सेट में दबाते ही देखिए कनेक्टिंग आ रहा है, ये कनेक्टिंग दिख रहा है, कनेक्टिंग हो गया है। अब क्या है, आपका साइन अप दिखेगा, देख लीजिए साइन अप में ऊपर में है, उसके बाद ईमेल है, ईमेल से साइन करेंगे, फिर फर्स्ट नेम, फिर लास्ट नेम दे देंगे और साइन अप कर लेंगे। देख लीजिए ईमेल में डाल दिए हैं, यहाँ ईमेल को हम हाइड कर दिए हैं। आप फर्स्ट नेम के जगह लिखे हैं सुविधा और सेकंड नेम लास्ट नेम के जगह लिखे हैं 2010। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ये जहाँ साइन अप है इस साइन अप में क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे, अभी क्या हुआ देखिए, we sent an email to verify your account. एक ईमेल आया है इस अकाउंट में, जहां हम लोग उस अकाउंट को खोलने के बाद इसको वेरीफाई कर लेते हैं। लीजिए मेल बॉक्स में एक मेल आया है जिसमें जूम से इसमें लिखा है please activate your Zoom account, तो इसमें हम लोग टच कर देंगे। टच करते ही एक दूसरा पेज खुलेगा। इस पेज में देख लीजिए ब्लू बॉटम की जगह लिखा हुआ है एक्टिवेट योर अकाउंट, इस जगह हम लोग एक्टिवेट कर देंगे, यानी कि टच कर देंगे। टच करते ही हमारा जो अकाउंट है जूम का ये एक्टिवेट हो जाता है। ओपन हो चुका है, देख लीजिए इसमें लिखा है व्यू, ये जूम है, और एक चीज़ लिखा हुआ है देख लीजिए यहाँ ज्वाइन और होस्ट। अगर आप मीटिंग में ज्वाइन करते हैं तो इस जगह में टच करना है, अगर आप होस्ट कर रहे हैं यानी कि मीटिंग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो ये होस्ट के जगह टच करना है। ऊपर और उसके नीचे थोड़ा जाइए तो are you signing up on the behalf of school, yes और नो, इसमें आप टच कर दीजिए सब। तो आप यहाँ स्कूल में येस में टच करके ये कंटिन्यू बटन जो है ना, इस कंटिन्यू बटन को भी दबा दीजिए। अभी जैसे ही कंटिन्यू बटन में दबाइएगा ये दूसरा पेज खुलेगा। देख लीजिए यहाँ आया है आपका terms and condition, account info, invite colleagues, test meeting, ये बहुत सारा है। तो इसमें हम अब लोग नहीं जाके अभी हम लोग क्या करेंगे, ये होस्ट में जाएंगे। देख लीजिए ये होस्ट में जहाँ होस्ट लिखा हुआ है इस जगह में टच करेंगे। तो टच करते ही एक और दूसरा पेज खुलेगा जिसमें आपको साइन इन करने बोलेगा। इसमें है ईमेल एड्रेस, पासवर्ड देके कर सकते हैं, या आप S O S, S O S यानी कि आप अगर किसी कंपनी से है तो इससे कर सकते हैं, अगर गूगल से भी साइन इन कर सकते हैं या फेसबुक से भी साइन कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग करते हैं ईमेल एड्रेस से साइन इन। ईमेल एड्रेस और पासवर्ड देके ये साइन इन की जगह टच कर देना है। जैसे ही टच करेंगे एक और पेज खुलेगा। हम लोग को मीटिंग क्रिएट करना है, इसलिए हम लोग कहाँ जाएंगे, ये शेड्यूल पर जाएंगे और शेड्यूल पर जाकर यहाँ क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही देख लीजिए क्या क्या आया है। यहाँ सबसे पहले लिखा है सुविधा 2010 जूम मीटिंग, डेट भी दिया हुआ है, देख लीजिए 9/10 का, फ्रॉम 11 PM to 11:30 PM, और ये टाइम जोन भी दिया हुआ है, देख लीजिए, और रिपीट या नेवर इसमें दिया है, और पर्सनल मीटिंग आईडी भी यहाँ दिया हुआ है, और security, security required meeting passcode, passcode भी है, देख लीजिए यहाँ ये पासकोड दिया हुआ है, और एनेबल वेटिंग रूम भी है, और मीटिंग इसमें देख लीजिए meeting option host on video, इसको, इसको भी हम लोग ऑन कर देते हैं। पार्टिसिपेट वीडियो ऑन, इसमें जो पार्टिसिपेट लेता है लेंगे उनका भी वीडियो दिखना चाहिए। एडवांस ऑप्शन में है आपका ऐड टू कैलेंडर। तो हम लोग क्या क्या ऑन कर दिए देख लीजिए। ये यूज़ पर्सनल मीटिंग आईडी, ये पर्सनल मीटिंग आईडी भी यूज करेंगे, और ये शेड्यूल को हम लोग डेट को चेंज कर सकते हैं, देख लीजिए। तो डेट को अगर चेंज करेंगे तो इस जगह में हम लोग, हम लोग कब इसको डेट को रखेंगे मीटिंग का, वहाँ जाके सेट करना है, देख लीजिए। ये नाइन्थ अक्टूबर है तो हम लोग संडे को रखते हैं, कितना बजे संडे होगा आपका इलेवेंथ अक्टूबर संडे है ये, और फिर इसमें सेट कर देते हैं, ठीक है। सेट कर दिए, फ्रॉम कितना बजे से कितना बजे तक, ये टाइम भी हम लोग सेट कर लेंगे। ये हम लोग रखते हैं चार बजे, चार पी एम, ठीक है। और फिर वही सेट में जाके क्लिक कर देते हैं। Your Zoom basic plan has forty minute time limit with three और मोर और मोर पार्टिसिपेंट प्लीज़ विजिट। इसमें मतलब आपका तीन या तीन से अधिक पार्टिसिपेंट यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं और ये 40 मिनट का शेड्यूल होगा। तो ओके कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जीएसटी टाइम भी दिया दिया गया है, रिपीट नेवर है, ये हम लोग सब ऑन कर दिए हैं, देख लीजिए। पर्सनल मीटिंग आईडी जो है ना इसको भी ऑन कर दिए हैं। उसके बाद रिक्वायर्ड मीटिंग पासकोड ये भी दे दिए हैं ऑन। इस तरह से हम लोग ऑन करते जाएंगे। और advance option add to calendar, ये कैलेंडर ऐड है, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए ऊपर में जो है ये डन, इसमें हम लोग डन कर देते हैं। डन जैसे करेंगे ये शेड्यूल शेड्यूलिंग हो रहा है, देख लीजिए। फिर आ गया allow Zoom to access your calendar, calendar को अलाउ कर देते हैं। उसके बाद add invite to via Gmail और ईमेल, हम लोग इसको ईमेल के माध्यम से इनवाइट करेंगे तो जीमेल में डाल देते हैं, देख लीजिए। इसमें ये जो मीटिंग शेड्यूल है वो किसको कहाँ भेजना है इस पर हम लोग तय करेंगे। सोच लीजिए, इसी में हम लोग इसको भेज देते हैं और हम लोग इसको सेंड कर देते हैं। जैसे ही सेंड करेंगे अब चल जाएगा उस मेल आईडी में। ये व्हेन देख लीजिए हम लोग कब इसको ये करेंगे, मीटिंग करेंगे संडे को, मतलब 11 अक्टूबर को। टॉपिक क्या है, ये टॉपिक है सुविधा 2010 जून मीटिंग, मीटिंग आईडी भी है और duration one four fifty minutes, passcode भी है। स्टार्ट करते हैं एड कैलेंडर इनवाइट। फिर हम लोग जाते हैं ये इनवाइट में, इनवाइट में तो इसको फिर एक बार इनवाइट करके देखते हैं। देखिए इनवाइट अभी आ रहा है, देख लीजिए। कॉपी क्लिक क्लिपबोर्ड, अगर हम लोग मेल में करते हैं तो यहाँ जाएंगे, ईमेल में मैसेज करना है, मैसेंजर में अगर हम लोग कॉपी करते हैं तो ये कॉपी में क्लिक कर देते हैं। कॉपी में क्लिक करने के बाद हम लोग कहाँ जाएंगे, व्हाट्सएप में जाएंगे। व्हाट्सएप में हम लोग देख लीजिए किसी को इनवाइट कर लेते हैं। चलिए इसमें देख लिख दीजिए S U M A N Suman. चलिए इस नाम से कोई नहीं है, फिर हम लोग करते हैं।
इसको हम लोग कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं, पेस्ट करके सेंड कर देते हैं। ये मीटिंग सेंड हो गया है, मीटिंग का इनवाइट हम लोग सेंड कर दिए हैं। अब इस सेंड मीटिंग के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। जैसे ही ये जो है देख लीजिए, ये पूरा आपका इनवाइट मैसेज है, इसमें लिखा है देख लीजिए, जहाँ ज्वाइन जूम मीटिंग, ये ये जो ब्लू लाइन है, इस ब्लू लाइन में टच करके सीधा आप जूम मीटिंग में ज्वाइन कर सकते हैं, बशर्ते अगर उसके फ़ोन में जूम ऐप डाउनलोड है। अगर मीटिंग आईडी मांगता है तो इसको देना है और मीटिंग पासकोड भी यहाँ है, इसको कॉपी करके पेस्ट कर देना है। तो इस तरह से आप जूम मीटिंग का ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और पार्टिसिपेंट को जोड़ के जूम मीटिंग कर सकते हैं। अंत में ध्यान दीजिए, जहाँ देख लीजिए मीटिंग लिखा हुआ है, ये मीटिंग के नीचे पर्सनल मीटिंग आईडी जो दिया हुआ है, इसमें start, send invitation and edit है। उसके बाद डेट है, जिस डेट में हम लोग मीटिंग तय किए हैं उस डेट और समय को ध्यान में रखते हुए हम लोग क्या करेंगे, इस स्टार्ट बटन में टच कर देंगे। जैसे ही स्टार्ट बटन में टच करेंगे हमारा मीटिंग शुरू हो जाएगा और इसके साथ ही जिसे जिसे आप इनवाइट किए हैं वो भी एक एक करके उस टाइम में जुड़ते जाएंगे और आपको जो कहना है, जो भी अनुश्रवण करना है उसका रिपोर्ट आप ले सकते हैं, आपको जो कहना है वो आपको आप कह सकते हैं। तो इस तरह से आपका जूम क्लाउड से यानी कि जूम webinar से मीटिंग कंडक्ट कर सकते हैं और आप अपना प्रगति प्रतिवेदन भी ले सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, आगे फिर नया वीडियो में मुलाकात होगा, तब तक के लिए इजाज़त दें। जय हिंद, जय भारत।